राधे राधे एवरीवन। दोस्तों, श्री कृष्णा जी और राधा रानी की कृपा सदैव आप सभी पर बनी रही। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे 2024 में जया एकादशी किस दिन पड़ रही है। सही तिथि जानेंगे जया एकादशी की। 19 फरवरी को पड़ रही है या फिर 20 फरवरी को पड़ रही है। इसके साथ ही आप जानेंगे जया एकादशी व्रत की सरल पूजा विधि, व्रत का पालन आपको किस दिन करना है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, आइए जानते हैं। जया एकादशी माघ महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी को मनाई जाती है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा के साथ ही पूरी आस्था और श्रद्धा से उनका व्रत किया जाता है और शाम को पूजा करके लोग फलहार करते हैं। जया एकादशी के व्रत का पारण अगले दिन द्वादशी तिथि में किया जाता है। जया एकादशी को लेकर ये मान्यता है कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद मिलता है और सभी दुखों से मुक्ति मिलती है। आइए अब जानते हैं सही तिथि जया एकादशी की क्या है। जया एकादशी का व्रत 20 फरवरी को रखा जाएगा। पंचांग के अनुसार एकादशी तिथि का आरंभ 19 फरवरी को सुबह आठ बजकर पचास मिनट पर हो जाएगा और 20 फरवरी को सुबह नौ बजकर बावन मिनट तक ये तिथि रहेगी। इस प्रकार उदय तिथि की मान्यता के अनुसार यह व्रत 20 फरवरी को रखा जाएगा और व्रत का पारण 21 फरवरी को किया जाएगा। सबसे खास बात यह है कि इस दिन, इस व्रत के दिन आयुष्मान योग के साथ त्रिपुष्कर योग और प्रीति योग भी बन रहे हैं। इस वजह से जया एकादशी के दिन व्रत करने से व्रतियों को विशेष फल की प्राप्ति होगी। भगवान विष्णु के आशीर्वाद से उनके घर में कभी धन धान की कमी नहीं रहेगी। आइए अब जानते हैं जया एकादशी व्रत पारण का सही समय क्या है। 21 फरवरी को सुबह छह बजकर पचपन मिनट से सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट तक का समय रहेगा व्रत पारण का। आइए दोस्तों अब जानते हैं जया एकादशी व्रत पूजन करने का शुभ मुहूर्त क्या है। पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा 20 फरवरी की सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट से दोपहर दो बजे तक पूजा का मुहूर्त है। आइए अब जानते हैं जया एकादशी व्रत की सरल पूजा विधि। जया एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठें और स्नान के बाद साफ कपड़े पहनकर केले के पेड़ की पूजा करें और उस पर जल चढ़ाएं। इसके बाद पूजा करके भगवान विष्णु को पीले फल, पीले मिष्ठान और पीले वस्त्र दान करें। भगवान की धूप दीप से आरती करें और तुलसी दल के साथ पंचामृत का भोग लगाएं। भगवान विष्णु के मंत्रों का जप करें और मां लक्ष्मी की पूजा करें। जया एकादशी के व्रत की कथा का पाठ करें। इस दिन अनाज और फलों का दान भी करना चाहिए।
आइए अब जानते हैं जया एकादशी व्रत का महत्व क्या है। जया एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा माधव स्वरूप में की जाती है। इस व्रत को करने से आपके पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है और आपके लिए भी परलोक का रास्ता तय होता है। इस व्रत के महत्व के बारे में बताते हुए स्वयं भगवान कृष्ण ने युधिष्ठिर को कहा था कि इस दिन का उपवास करने से व्यक्ति को ब्रह्म हत्या का पाप नहीं लगता है। दोस्तों, आज की यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। मैं आपसे एक बात और कहना चाहूँगी, जैसा कि आप सबको पता है कि माघ मास चल रहा है। अगर आपको माघ मास की कथाएं सुनना पसंद है तो डेली आप मेरे चैनल पर माघ मास की कथाएं सुन सकते हैं। आज की यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। And also press the bell icon ताकि मेरी कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। एंड कमेंट बॉक्स में मुझे राधे राधे जरूर बोलिएगा। राधे राधे एवरीवन, आप सभी को जया एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। श्री कृष्णा जी और राधा रानी की कृपा सदैव आप सभी पर बनी रहे।